हम जो दिर्लिंग कैदारेश्वर की कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं जो स्वयम शम्भु के रूप है उनकी महिमा गाते हैं जो भक्तों को इस भव सागर से पार लगाते हैं घोले ठर्स दिखाते हैं जो स्वयम शम्भु के रूप है उनकी महिमा गाते हैं हम कथा सुनाते हैं जै जै के तारे श्मर, बंबं बोले शंकर बारह जो तिर लिंग शंभु के इस धर्ति पर आए, जो तिर लिंग पाजमा इन में श्री के दार कहलाए उत्तर्त शाह माले में है धाम बत्र का आश्रम, बत्री नात धाम पावन है सोयम है विश्नो भगवन यही के दार खंड है जिसमें शिव शंकर का टेरा, जो तिर लिंग के दार रूप में शिव जी करे बसेरा आद शंकरा चार तब किये इसी भूमी पे आके, देड व्यास ने वेद लिखा है यही तपस्या करके श्री के दार की महिमा सभी पुरान सुनाते हैं पावन कठा सुनाते हैं जो सयम शंभु के रूप है उनकी महिमा काते हैं हम कठा सुनाते हैं जै जै के दारेश्वर पंपं बोले शंकर जै जै के दारेश्वर पंपं बोले शंकर बेद व्यास ने लिखा है भतों तीठ के दार महां पापी पाप मुक्त हो जाये करे जब इनका ध्या महा भारत के शान्ति पर्ब में सत्य मार्ग बत लाए इनके पथ में प्रान जाए तो यो शिव लोक में जाए लिंग पुरान कहे जो प्राणी सन्या सी बन जाए श्री कैदार के पास रहे तो शिव समान हो जाए टीटी रूट्ट का पूजन करना श्री कैदार में रहना स्वर्क मिले मानव को ये वामन पुराण का कहना सभी पुराण के दार नाथ के घुण को काते है जो स्वयम शंभु के रूप है उनकी वहिमा गाते हैं हम कका सुनाते हैं जै जै के तारेश्वर बम बम बोले शंकर गुरु सूर्य दोनों मिलकर जब कुंभ राशी में आए के तारेश्वर का दर्शन तब मोक्ष हमें दिलवाए पत्म पुरान यही कहता अब कुर्म पुरान सुनाए श्री कैदार का दर्शन करके रुध लोग में जाए तरुड पुरान कहे के जार जी सारे पाप नसाए सौर पुरान का दारनाथ की महिमा पड़ी बताए जो चिर लिंग के दारनाथ का जो दर्शन पाजाए जीवन सुख में मिले अंत में शिव का गण बन जाए भोले स्वयम महापापी के पाप मिटाते हैं पावन कथा सुनाते हैं जो स्वयम शम्हु के रूप उहन की वहिमा काते हैं हम कथा सुनाते हैं जै जै के दारेश्वर वम वम बोले शंकर पावन तीठ सुखों के दाता शिव की भग दिलाए जनम मरन के बंधन से राणी को मुथ कराए जो के दार का दर्शन इस जीवन में ना कर पाए ज्यर्थ है उसका जीवन ऐसा शिव पुराण बदलाए गुरु की हठ्या को की हठ्या पाप को त्रवत भारी श्री के दार के दर्शन से ये विपति नश्क हो सारी ये इसकंद पुराण कह रहा संतों की ये वारी श्री के दार के दर पर होते मुख्ट पाप से प्राणी यहां चनम जीवन जग बोले सफल बनाते हैं जो सयम शंभु के रूप है उनकी मह्मागाते है हम कका जुनाते हैं जय जय के दारे शवर ऑम-ऑम-बोले शंकर जय जय के दारे श वर ऑम-बोले शंकर पाप नाशनी मुक्त दालने सभी सुखोंगे दाते जो तिरे लेंग के डार नाथ के कथा थुदा वरसाते दुख दरित अभाव निधनता सभी कष्ट मिट जाए सुख समपति समान दिलाए धर्ट जोति जल जाए जो नर सुने ध्यान से उसका कुन्य उड़े हो जाए सुनकर कथा के डार नाथ के दर्शन का फल पाए श्रीक दार कब प्रकट हुए है किसके तपसे आए बत को सुनो जान से हम ये पावन कथा सुनाए करुणा सागर शिव भोले कि क्रिपा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं जो स्वयम श्रम्भु के रूप है उनकी पहिमा काते हैं हम कथा सुनाते हैं जै जै के दारेश्वर बंबं बोले शंकर जै जै के दारेश्वर बंबं बोले शंकर प्रह्मा के दस पुत्र हुए हैं मानस सुत कहलाएं अत्रि अंगी राकित पुलस्त भिग दक्ष पुलह है जाएं मुनिवशिष्ट मारीच पुत्र थे नारद हुए महरिशी जक्ष प्रजापत का पज़ पाए पत्नी नाम प्रसूति बहुत सिकन्या हुई दक्ष घर सबके व्याह रचाएं तेरह कन्या एक साथ ही धर्म से व्याह कराएं एक अगनी से एक पित्रगन एक को व्याह रचाएं जक्ष कसूती दोनों हरशित सबका व्याह रचाएं धर्म तेरहों पत्नी के पौमी बन जाते हैं जो स्वयम शंभु के रूप है उनकी महमा गाते हैं हम कता सुनाते जै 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 के दारेश्वर बंबं बोले शंकर जै जै के दारेश्वर बंबं बोले शंकर धर्म देव की तेरह पत्नी का अब नाम बताएं सथा मैत्री दया शांती और दोस्ति पूष्ति कहलाएं क्रिया पूधि मेता हिंति तिक्षा उनती मूर्ति सारी धर्म सभी से प्रेम करें पर मूर्ति अधिकती प्यारी एक एक सुत सबने जन में तो सुत मूर्ति ने जाये मूर्ति पुत्रथ नर्नारायन विश्णु अंश से आये हर्शित हुई मूर्ति मा इक दिन कह पुतरों वर मांदो नर्नारायन बोले माता हम जाएंगे तपको दोनों चले हिमाले खंड कैदार में आते हैं पावन कथा सुनाते हैं जो स्वयम शम्भु के रूप है उनकी महिमा काते हैं हम कथा सुनाते हैं जै जै के दारेश्वर बम बम बोले शंकर भतों सुनों के दार खंड ये बद दीवन में आएं नर्ना रायन यहां पैठ कर शिव का ध्यान लगाएं पार्थिव लिंग बना कर शिव का विदिवत पूजन करतें कतितिन भोले शिव शंकर का आवाहन थे करतें कई करोडों मंत जब किये शिव शिव हर हर बोले कई साल बीते वो तपस वी पलके तक न खोले भोले शंकर हर शित होकर पत दिन आया करते भक्तों का नयवेध नित्त ही भोले खाया करते भक्त जान ना पाए शिव जी किस पल आते है जो स्वयम शंभु के रूप हैं की वहिमा गाते हैं हम कता सुनाते हैं जै जै के दारेश्वर पम पम बोले शंकर जै जै के दारेश्वर पम पम बोले शंकर शिव की ग्रिपा अपार हो गई शिव कसन थे उनसे धर्म पुत्र शिव मान लिये थे प्रेम उन्हें दोनों से भोले कहे प्रेम से एक दिन उत्रों आखें खोलो अपने मन की अभिला शागो मुझसे खुल कर बोलो शच्धा भक तुम्हारे तपसे अतिप्रसनता मुझको आज कोई वर मांगो मुझसे सब कुछ दूंगा तुमको दोनों भक खोल कर आखें जब देखें बोले को वही अश्रु की धार हिदे गद गद था क्या बोले वो चर्णों पर किर पड़े सताशिव उन्हें उठाते हैं पावन कथा सुनाते हैं जो सयम शम्हु के रूप है उनकी महिमा गाते हैं हम कथा सुनाते हैं जै जै किनारे श्वर पम पम बोले शंकर जै जै किनारे श्वर पम पम बोले शंकर नर नारायन अति प्रसन थे छलक रही थी आखे साथ शाथ शिव खड़े सामने रुकी हुई थी सांसे दोनों सोच रहे थे मन में हम कैसा वर मांगे हाथ जोड कर खड़े हुए थे दोनों शिव के आगे कितने बड़े ते आलू हमारे भोले नात हैं देखो दर्शन देकर पूछ रहे हैं तुम कोई भर ले लो मन में उठा विचार यहां से जाने ना दे इनको अपने साथ इसी आच्चम में रख ले भोले शिव को मची हिदे में उठल उठल पर कहना पाते हैं जो स्वयम शंभु के रूप हैं उनकी वहिमा गाते हैं हम कता सुनाते हैं जै जै के दारे श्वर बंबं दोले शंकर नरना रायन दोनों भाई मिलकर यही विचारे इस आच्चम में साथ हमारे बस जाए तिपुरारे रोक सके ना अपनी इच्छा बोले भोले शंकर दुबते होंगे चरन तुम्हारे भितिये कंकर पत्थर बड़ा कश्ट होता होगा तब आच्चम तक आने में नित्य आपको आना पड़ता मेरे इस पूजन में पाओं बहुत ठत जाते होंगे चल कर परवतवन में यही बसेरा करते प्रभू जी इच्छा थी ये मन में नरना रायन शिव से अपनी विनए सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं जो सयम शम्भु के रूप हैं इत्व महिमा काते हैं हम कथा सुनाते हैं आप यहां बस जाएंगे तो जगता भी हित होगा हम भी नित्य करेंगे तर्शन चरणों में कित होगा जन कल्यान रहेगा होता सबके कश्चु मिटेंगे पाप नहीं जग में फैलेगा घर घर धर्म बढ़ेंगे सुख संतों शिशांती इस जग में खर पाणी पाजाएं लिपा आपकी परके ये जग खूलों सा मुस्काएं सबके अच्छे हो विचार प्रब भक्ति भाव ना जागें इस जग का कल्यान सता हो यही आप से मागें सबको कर्शन हो शिव का हम यही चाहते हैं जो त्वयम शंभु के रूप है उनकी महमा गाते हैं हम कथा सुनाते हैं जै जै के दारेश्वर बंबं बोले शंकर जै जै के दारेश्वर बंबं बोले शंकर नरना रायन का विचार जब भोले के मन भाया भोले बोले तुम लोगों ने तो बेड़ी पहनाया भतो के तो बश में पुत्रों मैं हर पल रहता हूं भती भाव की जंगा में ही मैं हर पल बहता हूं जगता भला चाहते हो तुम अच्छी बात है तुम में तुम को नोसा भक्त न तेखा मैंने सरे जग में अभिला शा आशा इच्छा एं पूरी होंगी सारी साथ तुम्हारे यहीं बसूंगा यदी है चाह तुम्हारी नर नारायन हरशित होकर चीज जुकाते हैं बावन कथा सुनाते हैं जो भयम शम्हु के रूप हैं की महिमा काते हैं हम कथा सुनाते हैं जै जै के नारेश्मर पम पम बोले शंकर जै जै के नारेश्मर पम पम बोले शंकर थिम खंडों से प्रकट किये शिव इक शिव लिंग वही पर जो तिर लिंग बनाए भोले उसमें जोति समा कर भोले बोले ऐ प्रिय भत्तो जो तिर लिंग यहाँ पर साथ शात है रूप हमारा शिव हिसों हम यहाँ पर नाम के तारेश्वर है इनका मुक्ति भूक्ति सब देंगे पाप शाप अभिशाप सभी का श्री के दार हर लेंगे इनका नाम चपे जो प्रानी इनका ध्यान लगाए चर्शन और सपर्ष करे तो सारा सुखपा जाए श्री के दार के महिमा भोले स्वयम बताते है जो स्वयम शंभु के रूप है उनकी महिमा गाते है हम कका सुनाते है जै जै के दारेश्वर पम पम भोले शंकर जै जै के दारेश्वर पम पम भोले शंकर इस शिवलिंग के दारनाथ के दर्शन का जो फल है मैं वो सब बत लाता हूँ जो सत्य है और अतल है जो प्राणी पत्री का धाम को यात्रा करने आए यहां के दार खंड में आकर इनको शीश जुकाए मैं ही सोयम कैदार रूप में हर पल यहां रहूंगा अपने इसी कैदार रूप का सब को तर्शन दूंगा श्री कैदार की शरन में प्राणी कभी दुखी न होगा भक्ति शक्ति धन वैभव से हर प्राणी सुखी रहेगा शरनागत पोश्री कैदार रिजिकले लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं जो स्वयम शम्भु के रूप हैं की महिवादाते हैं हम कथा सुनाते हैं जै जै के दारेश्वर बंबं बोले शंकर जै जै के दारेश्वर बंबं बोले शंकर एक बार इनके दर पर जो खानी चल कर आए मन की इच्छा पूरी होगी खाली हाथ न जाए यहां ही मौले के कणकण में मैं ही करूँ बसेरा भगत यहां दर्शन पाएंगे कई रूप में मेरा सोने का कंचन जो लाकर इनको भेट चड़ाए जीवन में सब सुख पाएगा भवसागर कर जाए जीवन भर की पूझा का फल एक दर्शन से पाए शिव में हो जाएगा प्राणी शिव में ही मिल जाए चनम मरन से मुक्ति कैदारेश्वर दिलवाते हैं जो तयम शम्हु के रूप है उनकी पहिमा गाते हैं हम कथा सुनाते हैं जै जै के दारेश्वर पम पम बोले शंकर जै जै के दारेश्वर पम पम बोले शंकर चारो धाम की यात्रा करने जो भी भत चलेंगे पती नाथ के दारनाथ के तर्शन यहां मिलेंगे एक धाम पूरा हो जाए दोनों के तर्शन से रहना जाए अधूरी यात्रा दुखना हो जीवन से खीके दार के रूप में भत तो सुन लो मेरी वाणी स्वर्ग लोप का अधिकारी है इस तर पर हर प्राणी विष्णु रूप बत्री विशाल है शिव के दार कहलाए मुक्ति है तु दोनों प्रक्ते हैं सबको पार लगाए मन का हा सुर लोक के दारेश्वर पहुचाते हैं पावन कथा सुनाते हैं जै जै के दारेश्वर पमबम बोले शंकर जै जै के दारेश्वर पमबम बोले शंकर महभारत के बाद पांडव पांचों भाई सोचे हत्या गोत्र और प्रहमन की पाप बनी है सिर्पे चले हिमाले बाचों पांडव श्रीकेदार के द्वारे शिव को जात हो गया ये पापों से बोजिल सारे अपनों का वद किये हैं पांडव पाप अधिक है इनका इनको छुकर चल जाएगा यहां शेत्र का तिनका मैं कैसे उधार करूँगा कैसे पाप हरूँगा ऐसे पापी के सनमुख मैं पलवर नहीं रहूँगा भैसा बन कर शिव मंदिर से बाहर जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं जो स्वयम शम्भु के रूप है उनकी महिवात आते हैं हम कथा सुनाते हैं जै जै के दारेश्वर बंबं बोले शंकर जै जै के दारेश्वर बंबं बोले शंकर कंकर पथर की राहों पर भैसा भागा जाएं पैसा कहां से आया पांडव भेग समझना पाएं बोले भीम भाईयो सुनलो ये है भोले शंकर भैसा बनकर भाग रहे हैं हम लोगों से बचकर दर्शन देना नहीं चाहते पाप हमारा भारी मंदिर छोड़ के निकल गए हैं देखो तमरू धारी बचकर कहां जाएंगे भोले तर्शन देना होगा आज के दारेश्वर को सारा पाप मिटाना होगा भीम शिक्र भैसा के पीछे तोड लगाते हैं जो तयम शम्हु के रूप हैं उनकी पहुना गाते हैं हम कथा सुनाते हैं जै जै के दारेश्वर बंबं बोले शंकर जै जै के दारेश्वर बंबं बोले शंकर केड़े मेड़े पत पर भैसा भागे आगे आगे पीछे पीछे भीम भागते भोले जितना भागे पूछ भीम की पकड में आई भीम खीचते जाए भोले शंकर भैसे कातन और बढ़ाते जाए पूछ खीच कर भीम बली मंदिर में लेकर आए गरदन सिर नेपाल में निकला पशुपतिनात काहाए पिछला भाग के दारेश्वर है सिर पशुपति कहलाए धैसे कातों नोहिस्सा शिव जो तिर लिंग बनाए प्रकट हुए भोले के दार पांडव मुश्काते हैं पावन कथा सुनाते हैं जो सयम शम्हु के रूप है उनकी महिमा गाते हैं हम कथा सुनाते हैं जै जै के दारेश्वर बम बम बोले शंकर जै जै के दारेश्वर बम बम बोले शंकर दर्शन दे कर भोले शंकर पांडव को पत लाएं पाप तुम्हारे नश्ट हुए जब मेरे धर पर आएं युक युक नाम रहेगा पांडव जग सम्मान करेगा सभी पुरान शास्त्र में पांडव कुल का नाम रहेगा जनम मरन के भवबंधन से जूट गए तुम काणी मोप्ष तुम्हारा हुआ स्वर्ग में जाओ मेरी वाणी अंतर ध्यान हुए शंकर धर्टी में वहीं समाएं पिछला हिस्सा ही भैसे का श्री के दार कहलाएं धोले जो तिरलिं के दारेश्वर कहलाते हैं जो स्वयम शंभु के रूप है उनकी महिमा गाते हैं हम कथा सुनाते हैं जै जै के दारेश्वर अंपम दोले शंकर